नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है अनकैडमी के प्लेटफॉर्म अनकैडमी अभियान पर जहां पर हम ना सिर्फ आने वाली प्रारंभिक परिक्षा बलकि सभी एक्जामों को ध्यान में रखते हुए भारत का भूगोल पढ़ रहे हैं इंडियन जोगरफी पढ़ रहे हैं अब को याद होगा कि इंडियन जोगरफी की हमारी चार क्लासे हो चुकी हैं और ये हमारी पांचवी क्लास है दोस्तो हमने डेवन से एक टॉपिक पढ़ना शुरू किया था और उस टॉपिक का नाम है भारत का सामान्य परिचय जनरल इंट्रोडक्शन ओफ इंडिया भारत के सामान्य परिचय में हमने दो बड़े टॉपिक कम्प्लीट कर लिये हैं हमने भारत की बहुगॉलिक इस्थिती के बारे में पढ़ लिया है जोग्रफिकल लोकेशन ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ लिया है साथ ही साथ हमने भारत के राज्य और संग सासित प्रदेशों के बारे में पढ़ लिया है, इंडिया के इस्टेट और यूनियन टेरिटरी के बारे में पढ़ लिया है कल से हमने एक बड़ा महत्वपून टॉपिक पढ़ना शुरू किया था भारत की सीमाएं और उसके पड़ोसी देश इंडियास बॉडर एंड नेबरिंग कंट्री और इसमें दोस्तों आपको याद होगा तो सबसे पहले हमने ये डिसकस किया था कि भारत की जो इस्थलिय सीम है जो कोस्ट लाइन है वो भी हमने डिसकस किया था 7516.6 किलो मीटर की भारत की कोस्ट लाइन है 30 सीमा है फिर हमने एक बड़ा ही महत्वपून टॉपिक डिसकस किया था कि भारत की जो इस्थलिय सीमा है इंडिया की जो टेरिस्टोलियर बाउंडरी और फिर लेंड हैं बांगलादेश जिसके साथ सबसे ज़्यादा सीमा सांजा होती है बांगलादेश के साथ हमारी longest international boundary है उसके बाद चाइना चाइना के बाद दोस्तों पाकिस्तान पाकिस्तान के बाद नेपाल उसके बाद म्यानमार ठीक है फिर हमने देखा था भूटान और फिर दोस्तों हमने देखा था अफगानिस्तान और कल की ही क्लास में हमने एक टॉपिक पढ़ना शुरू किया था कि भारत और बांगलादेश की सीमा इंडिया और बांगलादेश की boundary और ये भी हम देख रहे थे कि भारत और बांगलादेश के बीच में कौन कौन से मुद्दे हैं उससे पहले मैं एक बात आपको बता दू विच इस वरी मुच इंपोर्टेंट कि कल मुझसे एक factual गलती हो गई थी उसको ठीक कर लीजिएगा कि जो जूरा परवत है वो फ्रांस और स्विट्जरलेंड के बीच की सीवा बनाता है वो मैं PDF में भी अप्लोड कर दूँगा और दूसरी बात फ्रांस और इस्पैन के बीच में पेरिनीज नाम के माउंटेन है वो France और Spain की boundary बनाते हैं तो Zura Mountain Switzerland और France के बीच में है ये प्लीज अपडेट कर लेना कॉमेंट में भी मैंने डाल दिया था और PDF में भी हम ये upload कर देंगे ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं तो कल दोस्तो हमने भारत की अंतररास्टिय सीमा के तहट इंडिया की international boundary के तहट भारत और बांगलादेश को पढ़ना शुरू किया था हमने देखा था कि भारत की 4096 km की जो boundary है 4096 km की boundary बांगलादेश के साथ भारत शेयर करता है और कितने राज्य हैं तो ये भी आपको याद रखना है कि अगर ये बांगलादेश है तो भारत के 5 राज्य है सबसे पहला राज्य यहाँ पर पस्चिम बंगाल देखने मिला था जो सबसे बड़ी boundary शेयर करता है फिर दोस्तो असम है फिर मेगालेया है फिर त्रिपुरा है और फिर दोस्तो मिजोरम है हमने ये भी देखा था कि त्रिपुरा भारत का एक ऐसा राज्य है जो तीन ओर से बांगलादेश की सीमा से घिरा हुआ है और त्रिपुरा और बांगलादेश के बीच में जो boundary है उसे zero line के नाम से जाना जाता है ये बिलकुल basic बातें जो हमने सीमा के बारे में पढ़ी थी फिर हमने discuss करना शुरू किया था कि भारत और बांगलादेश के बीच कौन-कौन से विवाद है तो पहला विवाद है दोस्तो सुंदर वन डेल्टा को ले करके क्या विवाद है समझें तो हमने जाना था कि जो सुंदर वन डेल्टा है वो गंगा और ब्रम्पुत्र नदी के द्वारा बनाया जाने वाला सबसे बड़ा नदी डेल्टा है इसमें ये भी याद रखना है कि गंगा जब बांगलादेश में जाती है तो उसे पदमा के नाम से जाना जाता है और ब्रह्मपुत्र जब बांगलादेश में जाती है तो उसे जमुना के नाम से जाना जाता है और इन दोनों का संगम हो जाता है ये दोनों आपस में मिल जाती है तो इसे हम मेगना के नाम से जानते है और अल्टिमेटली जो मेगना नदी है वो बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है अब अगर हम सुन्दर्वन डेल्टा की बात करें दोस्तों जो की गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा बनाया जाता है तो इसे हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं एक वेस्टर्ण सुन्दर्वन पस्चमी सुन्दर और दूसरा है इस्टर्ण सुन्दर्वन अर्थात पूर्वी सुन्दर्वन दोस्तों पूर्वी सुन्दर्वन का जो इलाका है वो बांगला देश में आता है जबकि पस्चमी सुन्दर्वन वाला जो इलाका है वो भारत के पस्चम बंगाल में आता है इंट्रस्टिंग वैसी आदरभूमी नहीं है दोस्तो ये रामसर आदरभूमी है इट इस दी रामसर वेट लेंड और हमने ये भी जाना था कि ये भारत की 27 वी रामसर भूमी है और भारत की सबसे बड़ी अर्थात लार्जिस्ट रामसर साइट है जो हमने भारत के सुंदरवन डेल्टा के बा पाया जाता है और यहाँ पर mangrove vegetation पाया जाता है भारत का सबसे ज़्यादा mangrove vegetation सुन्दरवन वाले इलाके में देखने को मिलता है और यहाँ दोस्तों white tiger भी दा बंगाल tiger भी यहाँ पर पाया जाता है ठीक है चलिए तो यह पहला विवाद था सुन्दरवन डेल्टा को ले क करके फिर याद होगा तो सुन्दरवन डेल्टा के बाद दूसरा topic जो हमने discuss किया था वो second topic जो हमने discuss किया था वो टिपाई मुख बांध या टिपाई मुख डैम को ले करके किया था टिपाई मुख बांध कहां पर है तो हमने जाना था कि यह मांध मनीपुर में इस्थित ह साहब कौन सी नदी पर है तो एक नदी है दोस्तो बराक जो मनीपुर से ही निकलती है तो बराक नदी और जो आगे जाकर के ब्रह्मपुत्र नदी में मिल जाती है और ये बांगला देश में ब्रह्मपुत्र नदी से मिलती है तो बराक नदी पर टिपाई मुख बांध बनाय जयसा कि मैंने आपको बताया कि बराक जाकर के ब्रह्मपुत्र में मिलती है तो बांगलादेश यह कहता है कि बराक जो विचिसदी ट्रिब्यूटरी और ब्रह्मपुत्र तो इसकी वज़े से ब्रह्मपुत्र में पानी कम हो सकता है औल्दो यह issue resolved हो चुका है बस इतना याद रखिये कि तिपाई मुखबांध बड़ीपुर में इस्थित है फिर दोस्तो हमने तीसरा मुद्दा जो डिसकस किया था जो बहुत इंपोर्टेंट है वो तीसता रिवर डिस्प्यूट है जो अब भी भारत और बांगलादेश के बीच में चल रहा है हमने जाना था कि जो त सिक्किम से ओरिजिनेट होती है सिक्किम से ये नदी निकलती है दोस्तों और सिक्किम में भी देमो गलेशियत से ये नदी निकलती है और सो महो लेक से ये नदी निकलती है सिक्किम के बाद ये पस्चिम बंगाल जाती है वेस्ट बंगॉल जाती है और वेस्ट बंगॉल के चौती प्रमुख नदी है और बहुत सारा पानी तीस्ता नदी का बहुत सारा पानी बांगला देश के लिए बड़ा ही उपयोगी है तो हमेशा से ये बिवाद चलता रहा कि भारत के पास, इंडिया के पास कितना पानी होना चाहिए और बांगलादेश के पास कितने पानी का अधिकार होना चाहिए तो हमने जाना था कि 1983 में 1983 में भारत और बांगलादेश ने इसके लिए एक समझोता किया और कहा गया कि 39% जो पानी है वो भारत इस्तमाल करेगा 36% जो पानी है वो बांगलादेश इस्तमाल करेगा और 25% जो पानी है उसको अनलोकेटिड या नदी के लिए रखा जाएगा फिर 2011 में इस चीज को बढ़ाने की बात कही गई पर भारत में जो वाटर है वो एक स्टेट का सब्जेक्ट है तो ममता बनर जी इस बात के लिए अगरी नहीं हुई और ये अगरिमेंट नहीं हो पाया तो फिलहल 1983 का अगरिमेंट भारत और बांगलादेश के बीच में जाता है रंगित भी कहा जाता है और ये भी सिक्किम की एक महत्वपून नदी है तो ये तीसरा विवाद था जो हमने डिसकस किया था फिर चौते नंबर पर हमने एक और important topic डिसकस किया था और ये था दोस्तो तीन बीघा कॉरिडोर को ले करके तीन बीघा कॉरिडोर से पह आपको और enclave का मतलब होता है कि जैसे ये एक देश है और यहाँ पर ये दूसरा देश है तो अगर इस देश का कुछ हिस्सा यहाँ पर है और इस देश का कुछ हिस्सा यहाँ पर है तो इन्हें enclave कहा जाएगा इन्हें अंतह छेत्र कहा जाएगा तो इसी तरीके से हमने द लेकिन बांगलादेश के दो इलाके जिसे अंग पोत्ता और दोह ग्राम कहा जाता है अंग पोत्ता और दोह ग्राम ये अंग पोत्ता वाला इलाका है ये दोह ग्राम वाला इलाका है तो ये भारत के इलाके में आते हैं इंडिया के इलाके में आते हैं तो कनेक्टिविटी का बहुत बड़ा इशू था तो भारत और बांगलादेश की सरकार ने ये डिसीजन लिया 1992 में कि हम क्या करेंगे पस्चिम बंगाल के वेस्ट बंगॉल के कूछ बिहार वाले इलाके में एक कॉरिडोर बनाएंगे जो अंग पोत्ता दोह ग्राम को बांगलादेश के साथ कनेक् तो इस चीज को कनेक्ट करने के लिए एक कॉरिडोर बनाया गया और इसी कॉरिडोर को तीन बीगा कॉरिडोर कहा जाता है शुरुवात में इसमें कम आर्स में आने की अनुमती थी 2011 से ये कॉरिडोर 24 गंटे के लिए ओपन कर दिया गया 24 आर्स के लिए इसे ओपन कर दिया तो ये चौथा मुद्दा था, फिर हमने कल पांचवे और आखरी मुद्दे की चर्चा की थी दोस्तों, और पांचवे मुद्दे का नाम था कि भारत और बांगलादेश के बीच में कौन कौन सी ट्रेंस चलती हैं, तो हमने जाना कि भारत और बांगलादेश के बीच में ती बंधन के बाद दूसरी ट्रेन चलाई गई उसे हम मैत्री के नाम से जानते हैं और मैत्री के बाद जो तीसरी ट्रेन चलाई गई उसे हम मिताली के नाम से जानते हैं जो 2022 में जून में इस ट्रेन को शुरू किया गया तो ये भी आपको याद रखना है कि मैत्री I think मैं में शुरू हुई थी बंधन 2018 में शुरू हुई थी और 2022 में मिताली शुरू हुई है तो ये तीन ट्रेने हैं जो भारत और बांगलादेश के बीच में चलती हैं तो ये पॉइंट दोस्तों हमने रिवाइज कल हमने पढ़े थे उमीद करता हूं देखिए मैत्री 2008 में बंधन 2018 में और मिताली 2022 में तो इतने मुद्दे हमने कल तक की क्लास में पढ़ लिये थे अगर कल आपको समझ नहीं आए तो उमीद करता हूं इस क्विक रिवीजन के द्वारा पूरे टॉपिक आपके रिवाइज हो गए होंगे चलिए तो आगे बढ़ाते हैं क्लास को और भारत और बांगलादेश के बीच में दूसरे कौन से मुद्दे हैं उनकी चर्चा अभम करते हैं तो अगला मुद्दा जो भारत और बांगलादेश के बीच में हैं वो फरक का बैराज को ले करके हैं देखो बैराज एक प्रकार का बांध होता है एक प्रकार का डैम होता है और आप जानते हैं कि डैम के द्वारा नदी का पानी रोका जाता है और उसके तीन काम होते हैं। तो दोस्तों फरक्का बैराज क्या है और क्या विवाद है इसके हम चर्चा करेंगे। तो भारत की एक बहुत ही महत्पून नदी है जो उत्रा खंडे से निकलती है और इस नदी का नाम है दोस्तों गंगा। और गंगा भारत के बाद बांगलादेश में जाती है और ये बंगाल में मिल जाती है भारत की जीवन रेखा गंगा ठीक है अब कहानी को जज़ा समझेगा कि इसमें क्या बात हैं तो गंगा की एक वित्रीका है गंगा की एक डिस्ट्रिब्यूटरी है सहायक नदी नहीं कह रहा हूं मैं मैं कह रहा हूं कि गंगा की एक वित्रीका है ए एक बंदरगाह है दोस्तों और इसे कहा जाता है कलकत्ता बंदरगाह कोलकता पोर्ट और इसको एक और नाम दिया जाता है पूर्व का लंदन लंदन अफ दी इस्ट थेकर इस किस नदी पर है हुगली नदी पर है तो हुगली नदी पर एक बंदरगाह है जिसे कलकत्ता बंद तरगाह कहा जाता है और हुगली जो है वो गंगा की वित्रीका है, डिस्टिब्यूटरी है। देखो दो अंतर समझना, सहायक नदी का मतलब क्या होता है, जिससे माल लीजिये कि ये एक नदी है और इस नदी में जब दूसरी नदियां आकर के मिलती हैं, तो इन्हें हम सहायक नदी कहते हैं दोस्तों, लेकिन जब एक मुख्य नदी में से, जब एक प्रमुख नदी में से, एक दूसरी नदी बाहर निकल जाए, तो इसे हम वित्रीका कहते हैं, इसे हम डिस्टिब्यूटरी कहते हैं, तो ये अंतर आपको याद रखना है, अब समस्या समझेगा कि क् देखो कलकत्ता बंदरगाह एक बहुत महत्पुन बंदरगाह है एक बहुत ही important port है तो हुगली नदी में एक समस्या जाने लगी जिसे गाद की समस्या कहा जाता है जिसे सिल्ट की समस्या कहा जाता है क्योंकि बहुत सारी गाद यहां पर एकटी होने लगी जिसकी वज़े से ये बंदरगाह अच्छे से काम नहीं करता था और इसके management का खर्चा बहुत जादा आने लगा तब एक सलाह दी गई तब एक suggestion दिया गया कि साहब एक काम करते हैं एक काम करते हैं कि अगर हम इस नदी में पानी को बढ़ा दे अगर हम इसमें water को बढ़ा दे तो ये गाद की सम मस्या को resolve किया जा सकता है तो पस्चिम बंगाल में एक जगे है दोस्तों यहाँ पर पस्चिम बंगाल में एक जगे है West Bengal में और इस जगे का नाम है मुर्शिदाबाद तो मुर्शिदाबाद में 1975 में एक डैम शुरू किया गया और इसी बांध को हम फरक्का बैराज के ना जाने लगा जिससे यहां पर गाद की समस्या खतम हो गई और कलकत्ता बंदरगाह आसानी से और अच्छी तरह से काम करने लगा लेकिन अब फरक्का बैराज को लेकर के कुछ समस्याएं आ रही हैं पहली समस्या जो बिहार की मुख्यमंत्री ने कही कि फरक्का बैराज को खतम किया जाना चाहिए क्योंकि इससे बिहार वाले इलाके में बाढ़ आ रही है दूसरी समस्या और बड़ी है समस्या ये है दोस्तों कि एक मचली की प्रजाती है जिसे हिलसा कहा जाता है हिलसा हिलसा एक मचली की प्रजाती है मचली का नाम है तो हिलसा एक ऐसी मचली है जो सामा नितह समुद्र में रहती है, ओशियन में रहती है, लेकिन वो एक समय के बाद नदियों के अंदर आ जाती है आस्रे लेने के लिए, तो जब तक फरक्का बांध नहीं बना था, तो ये मचलियां दोस्तो आगरा तक पहुंच जाती थी, यहां तक ये मचलियां आ जाती थी, ल आप कहा जा रहा है कि जो फरक्का बैराज है, हम उसमें एक फिश पास बनाएंगे, मतलब मचलियों के लिए एक जगह बनाएंगे, जहां से मचलिया निकल सकें, ताकि इस प्रॉबलम को रिजॉल्व किया जा सकें, तो फरक्का बैराज अभी चर्चा में है, ये बेसिक प बता ही दिया कि कलकत्ता बंदरगाह में गाद की समस्या को रिजॉल्व करना, यहां पर देख भी सकते हैं, ये फरक्का बैराज है, ये हिल्शा फिस है, जो आपको यहां दिखाई देगी, और ये अल्टिमेटली जा रहा है, पटना में कहा गया कि पटना में बहुत सारी बाढ़ आ गई, जो फरक्का बैराज की वज़े से आई, तो इसको खतम किया जाना चाहिए, ये सारी बातें उठ रही है, ये हुगली नदी है, और ये देखिए, जैसे ही गंगा बांगलादेश में जाती है, उसका नाम पदमा हो जाता है, और यहां देखो, ये जो है ना बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, कि विवाद क्या चल रहा है, और इस मचली का नाम याद रखना हिल्शा, और थोड़ा सा पढ़िएगा इसके बारे में कि हिल्सा नदी कब आती है, कैसे आती है, तो हिल्सा मचली जो है, वो किस तरह से आजाती है, किस मौसम में ठीक है, अब अगला इशू क्या है भारत और बांगलादेश के बीच में, तो अगला ये अच्छा वाला इशू है, जो रिजॉल्व हो गया है, जिसे भारत बांगलादेश का भूमी बॉर्डर समझोता कहा जाता है, तो शुरुवात में हमने आपको एक कहानी समझाई थी दोस्तों, और कहानी हमने आपको एनकलेव की समझाई थी, हमने आपको बताया था कि ये भारत वाला इलाका है, और ये बांगलादेश वाला इलाका है, तो जब भारत और बांगलादेश की बांडरी इतनी आसान नहीं है, जो मैंने यहाँ पर बना दी है, बहुत टिपिकल सी boundary है तो बांगलादेश के लगभग 51 enclave, almost 51 enclave भारत में आते थे और भारत के लगभग 111 अंतह छेत्र, 111 enclave बांगलादेश वाले इलाके में आते थे अब समस्या आप clearly समझ पा रहे हैं जो कल हमने आपको बताई थी कि आप खुद सोचिए कि ये भारत का हिस्ता है लेकिन ये चारों तरफ से बांगलादेश से घिरा हुआ है तो ना यहां के नागरिकों को अधिकार मिलेंगे ना ही सुविधाई मिलेंगे तो इन्हें कहा जात था कि ये ऐसे नागरिक जो किसी देश के नहीं है तो इनके अधिकारों का हनन हुआ इनके बेसिक हुमन राइट्स का हनन हुआ वाइलेशन हुआ तो दोस्तो 1974 में 1974 में भारत की प्रधान मंत्री इंदरा गांधी और बांगलादेश के मुझीबुर रहमान ने एक समझोता क और उन्होंने कहा कि हम एक काम करते हैं कि जो भारत के एंकलेव बांगलादेश में हैं उसे हम बांगलादेश में मर्ज कर लेंगे और जो बांगलादेश के एंकलेव इंडिया में हैं तो उन्हें इंडिया में मर्ज कर दिया जाएगा लिकिन इसमें एक समस्या आ रही थी समस्या ये आ रही थी दोस्तो कि इसमें भारत के चार राज्य सामिल थे, इंडिया के चार इस्टेट इन्वाल्व थे सबसे पहले पस्चिम बंगाल इन्वाल्व था, असम इन्वाल्व था, मेघाले इन्वाल्व था और त्रिपुरा इन्वाल्व था मिजोरम involved नहीं था, although मिजोरम का हिस्सा आता है, पर मिजोरम इसमें involved नहीं था, त्रिपुरा यहाँ पर असम है, यहाँ पर मिघालिया है और पस्चिब मंगाल है, और भारत में एक प्रावधान है कि एगर कोई भी जमीन आप भारत की कम या जादा करना चाहते हैं, तो इसक लिए आपको समविधान संशोधन करना होगा, constitution amendment करना होगा, और समविधान संशोधन करके पहली जो अनुसूची है, first schedule है, जिसमें भारत के राज्य और संग सासित प्रदेशों की जानकारी दी गई है, जिसमें इंडिया के state और union territory की information दी गई है, इसका संशोधन करना तो 1974 में ये समझोता हुआ, पर भारत में संविधान संशोधन नहीं हो फाया, finally दोस्तों, 7 मई, 7 मे 2015 को भारत का सौवा संविधान संशोधन पारित हुआ, और सौवे संविधान संशोधन के द्वारा ये निरने लिया गया, कि साहब बांगलादेश के 51 enclave, जो भारत में है वो भारत में मिला लिये जाएंगे, वो इंडिया का हिस्सा हो जाएंगे, और भारत के 111 enclave जो बांगलादेश में है, वो बांगलादेश को दे दिये जाएंगे, उन पर बांगलादेश का ही अधिकार हो जाएगा, तो ये था दोस्तों, सौवा संविधान संशोधन या भ की भारत का 17,000 एकड का इलाका चला गया, हमको लगबग 10,000 एकड का नुकसान हुआ, पर याद रखिए, humanity is important, वहाँ पर जो लोग रह रहे थे, ना तो उनके कोई अधिकार थे, ना ही उनको कोई सुविधाएं मिल रही थी, अब कम से कम वह एक देश के नागरिक कहलाएंगे, और citizenship बहुत important होती है, इसका एहसास हमें नहीं होता, क्योंकि कभी हम सोचते रही हैं, पर एक दिन सोचिए कि अगर हमारी identity खतम कर दी जाए, आपकी कोई identity ना हो, record ना हो, तो आपके लिए survival कितना मुश्किल हो जाएगा, त यह पुराना समझोता है, जिसे अब लागू किया गया है, तो यह सौवा समझोता, यह सौवा समविधान संशोधन है भारत और जिसके द्वारा land border agreement किया गया भारत और बंगलादेश के बीच में, ठीक है, चार state involved हैं, असम, वेस्ट बेंगॉल, मेगाले और त्रिपुरा, आगे बढ़ते हैं, अब हम आखरी इशू की चर्चा करेंगे दोस्तों, और यह इशू है illegal migration, अवैध्य प्रवासन, तो इस मुद्दे को जरा समझे कि इस मुद्दे की शुरुवात कैसे हुई, तो इसके लिए जरा map देखिए भारत और बंगलादेश का, यह बंगलादे है, कहीं से भी आप भारत में आ सकते हैं, अब इशू की शुरुवात कैसे होती है, तो इशू की शुरुवात 1947 में ही हो गई थी, 1947 में आप जानते हैं कि भारत का विभाजन किया गया, और भारत का विभाजन करके भारत तो है ही है, इंडिया तो है ही है, साथ ही साथ पाकि के रूप में जानते हैं ये जो बांगलादेश के रूप में है ये पहले पाकिस्तान का हिस्सा था और इसे इस्टर्न पाकिस्तान कहा जाता था इसे पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था और ये जो इलाका है ये वेस्टर्न पाकिस्तान कहलाता था परश्च्वी पाकिस्तान कहलाता था मतलब अब सोच ये कि बीच में भारत है कोई connectivity नहीं है फिर भी ये दो देश इस तरीके से चला करते थे तो बांगला देश वो बेसिकली दा Eastern Pakistan ये बेसिकली पूरवी पाकिस्तान का हिस्सा कहलाता था तो जब विभाजन हुआ तब ही बहुत सारे लोग भारत में आगए actual problem कहां से शुरू होती है वो समझिये 1970 के बाद खासतोर पे 1965 के बाद जब पस्चमी पाकिस्तान ने Eastern Pakistan को दवाना शुरू कर दिया तो यहाँ पर बहुत सारे विद्रोह होने लगे यहाँ पर बहुत हरकंप बचने लगा तो बहुत सारे लोग भारत के लिए माइग्रेट करने लगे इंडिया की और प्रवास करने लगे यह बात 1970 तक आते आते बहुत ज़्यादा बढ़ गई यह चीज एक्स्ट्रीम हो गई अब बहुत सारे लोग भारत आने लगे यही रीजन रहा कि 1971 में भारत वर में आना नहीं चाहता था लेकिन भारत के पास आप्शन नहीं बचा क्योंकि बहुत सारे लोग माइग्रेट होकर के इंडिया आ रहे थे तो 1971 में जब बांगलादेश में एक युद्ध हुआ और उसके बाद बांगलादेश का गठन हुआ फाइनली भारत का बहुत बड़ा योगदान है बांगलादेश को बनाने में मुक्तिवाहनी ओपरेशन यह सारी चीज है तो बांगलादेश जब बन गया तब दोस्तो इस समय बहुत सारे लोग माइग्रेट होके इंडिया में आ गए बांगलादेश तो बन गया सारी चीजों गई लेकिन भारत में बहुत 10-20 लाख लोग भारत आ चुके थे तो भारत में भी ये लोग मेंली असम वाले इलाके में गए तो असम में दोस्तो बहुत सारे विद्रोह होने लगे बहुत सारे प्रोटेस्ट होने लगे और खास तोर पर ये विद्रोह कौन कर रहा था तो ये विद्रोह आल असम स्टुडेंट यूनियन या आसु के द्व को सांत करने के लिए केंदर सरकार और All Assum Student Union के बीच में 15 अगस्त 1985 को एक समझोता हुआ 15 अगस्त 1985 को एक समझोता हुआ जिसे Assum Accord कहा जाता है तो इस Assum Accord में जो पहली बात कही गई वो ये कहीगी कि जो Assum है वहाँ पर NRC को लागू किया जाएगा वहाँ National Register of Citizenship को लागू किया जाएगा NRC क्या होता है वो समझें के पहले तो NRC बेसिकली दोस्तो 1951 में बनाया गया था और इनमें उन सभी लोगों के नाम है जो उस समय भारत के नागरिक थे तो जो भी भारत के सिटीजन होते हैं उनका नाम NRC या National Register of Citizenship में होता है लेकिन इससे लागू नहीं किया जाता है इसके लागू करने का मतलब है कि फिर ये देखा जाएगा कि कितने लोगों का नाम इसमें है और जिसका भी नाम इसमें नहीं होगा उसे देश से बाहर कर दिया जाता है तो इसे सिर्फ अभी असम में लागू किया गया है और इसे उनहीं राज्यों में लागू किया जाता है जहां बाहर से लोग ज़्यादा आते हैं लेकिन इसमें भी एक बात कही गई असम अकॉर् का डेटा मतलो आप इसमें एक काम करो ऐसे लोग जो 24 मार्च जो 24 मार्च 1971 के बाद भारत आए हैं उनको बांगलादेश भेज दो तो एक्च्वल रूल तो ये है कि 1951 के हिसाब से NRC को लागू होना चाहिए पर असम अकॉर्ड में ये कह दिया गया कि 1971 के बाद जितने भी लोग असम वाले इलाके में आए हैं उन्हें बाहर कर दिया जाए और इसे हाल ही में लागू किया गया है National Register of Citizenship तो ये पॉइंट आपको याद रखना है कि असम अकॉर्ड के तहट NRC की बात कही गई थी और NRC 24 मार्च 1971 के बाद जिन जिन का नाम वोटर लिस्ट में नहीं है उन्हें असम से बाहर करने की बात कही गई तो ये मुद्दा है दोस्तो अवेध्य प्रवासन का ये मुद्दा है illegal migration का तो इस तरह दोस्तो भारत और बांगलादेश के बीच में ये आठ प्रमुख मुद्दे थे तो बहुत अच्छे से हमने इस टॉपिक को complete किया पहले तो हमने ये देखा कि भारत की कितनी सीमा बा अगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक पर पहले मैं एक मिरिट का ब्रेक लेता हूँ फिर हम भारत और चीन की चर्चा करेंगे इंडिया और चाइना की चर्चा करेंगे ठीक है तो अब दोस्तों हमें अगले टॉपिक पर बढ़ना है और हमें भारत और चीन की सीमा की चर्चा करना है इंडिया और चाइना की बॉर्डर को डिसकस करना है तो जैसा कि हम कल की क्लास में डिसकस कर चुके थे कि भारत और चीन के बीच में 3488 किलो मीटर लंबी सीमा है जो भारत के चार राज्य और एक केंद्र शाषित प्रदेश से लगती है अगर हम भारत के मैप को देखें तो सबसे पहले यहां पर लद्दाख आएगा जो यूनियन टेरेटरी है उसके बाद भारत के राज्यों में हिमाचल प्रदेश आएगा फिर दोस्तों उत्तराखंड आएगा फिर जब यहां पहुँचेंगे तो सिक्किम दिखाई देगा और सिक्किम के बाद इस पूरे इलाके में अरुनाचल प्रदेश दिखाई देगा तो चार राज्ये हैं साहब हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड सिक्किम और अरुनाचल प्रदेश और चार राज्यों के साथ एक केंदर शाशित प्रदेश है एक यूनियन टेरेटरी है अ अगर हम भारत और चीन के बीच की, यहाँ पर चाइना है, यह भारत है, यह इंडिया है और यह चाइना है, तो भारत और चीन के बीच में हुआ यह था कि तीन एक्शुली देश थे यहाँ पर, एक देश भारत और भारत के बाद आता था तिबबत और तिबबत के बाद चीन चीन का अधिकार तिब्बत पर नहीं था चीन ने बाद में तिब्बत को औक्कीपाई किया तो इन तीनों के बीच में सीमाओं की समस्या थी बाउनरी की समस्या थी तो उस समय ब्रितेन का हिस्सा था भारत तो 1914 में 1914 में शिमला में एक मीटिंग बुलायी गई और तीनों मैक मोहन ने क्या किया दोस्तो हैंरी मैक मोहन ने भारत तिबबत और चीन के बीच में एक सीमा बनाई और उसी सीमा को आज हम मैक मोहन नाम के लाइन से मैक मोहन रेखा के नाम से जानते हैं अब समस्या कब हुई दोस्तो तो समस्या की शुरुवात होती है 1962 में 1962 में तो 1962 में च चाइना ने इंडिया पर अटेक कर दिया और अटेक करने के बाद भारत का जो अकसाई चिन वाला इलाका है जो आपको इस मैप में दिखाई देगा कि भारत का जो अकसाई चिन वाला इलाका है इस पर अवेध्य अधिकार कर लिया इस पर illegal तरीके से occupy कर लिया और दोस्तो AC कहा जाता है, line of actual control कहा जाता है, तो यह दोनों ही सवाल आप से पूछे जा सकते हैं, कि भारत और चीन के बीच में आपचारिक सीमा कौन सी है, तो official जो boundary है, वो Mac Mohan boundary है, जो भारत और चीन को divide करती है, लेकिन चीन ने 1962 में भारत पर attack किया, और अवेधी तरीके से, illegal तरीके से अकसाई चिन वाले इलाके पर कबजा कर लिया दोस्तों, और उस इलाके पर यहां line of actual control बनाई, LAC को उसने बना दिया, तो यह point आपको याद रखना है, अब हम आगे बढ़ें, तो हम discuss करेंगे कि भारत और चीन के बीच में कौन कौन से परमुख मुद्दे हैं, एक मिट य जब बहुत थंडा पानी आप पीते हो, तो आपकी जीव में जल से जाते हैं, तो कुछ इशू होगिया, क्यों मुझे पता भी नहीं था, तो भारत और चीन के बीच में, प्रमुख मुद्दे कौन से हैं, मेजर इशूस कौन से हैं, तो आठ प्रमुख मुद्दे हैं भार और चीन के बीच में, पहला मुद्दा है भारत और चीन का युथ, दूसरा ब्रह्मपुत्र नदी विवाद, ब्रह्मपुत्र रिवर डिस्प्यूट, डोकलाम पठार विवाद, कैलास मानसरोवर, वन बेल्ट, वन रोड इनिशिटिव, अबोर योजना, गलवान घाटी क का विवाद, पैगॉंग सो जील का विवाद, और अरुनाचल प्रदेश का विवाद, ये आठ भारत और चाइना के बीच में डिस्प्यूट चलते हैं, और आठों ही डिस्प्यूट में आप देखोगे, इंडिया is always a peaceful country, किसी भी चीज में भारत कभी विवाद बनाता ही नहीं है दोस्तों, ये सारी चीजें आपको चाइना की ओर से देखने के लिए मिलींगी, ठीक है, चलें, तो आगे बढ़ते हैं और एक-एक विवाद का अब हम अध्यन करते हैं, तो सबसे पहले हम भारत और चीन युद्ध की बात करेंगे, तो भारत और चीन के बीच में 1962 में एक युद्ध हुआ था, 1962 में एक वार हुआ था, और जैसा कि हमने आपको बताया कि ये सारा हिस्सा भारत का है, everything is the integral part of India, ये जो मैप मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ, ये सिर्फ अध्यन के लिए बता रहा हूँ, everything is the integral part of India, तो यहाँ पर आप देखोगे, कि भा लदाख में आता है, और इस हिस्से को अकसाई चिन कहा जाता है, तो ये अकसाई चिन वाला इलाकस का नाम है, तो इस हिस्से पर चीन ने कबजा कर लिया, ये अवैध कबजा है चीन का, this is the illegal occupants of China, और तब भारत और चीन के बीच में, यहाँ एक युद्ध विरामरेखा ब और इसी को LAC, Line of Actual Control कहा जाता है, वास्तविक नियंत्र नरेखा कहा जाता है, इसके बाद चीजें यहाँ पर खतम नहीं हुई, तो 1962 में चाइना को ये हिस्सा मिल गया, और ये वाला जो हिस्सा आप देख रहे हो, ग्रीन कलर से, ये पूरा हिस्सा दोस्तो, 1947-48 में पाकिस पाकिस्तान के साथ जो भारत का युद्ध हुआ था, तो इस हिस्से पर पाकिस्तान ने अवैध्य तरीके से कबजा कर लिया था, पाकिस्तान ने इसको illegally occupy कर लिया था, और इसे P.O.K. कहा जाता है, पाकिस्तान occupied कश्मीर कहा जाता है, तो P.O.K. का इतना हिस्सा, जिसे सक् गाटी वाला इतना इलाका, ये पाकिस्तान ने चीन को गिफ्ट में दे दिया, इसे गिफ्ट कर दिया, तो आप समझ रहो ना, ये वही बात है कि आप अल्रेडी दूसरे की चीज लिये हुए हो, और उस चीज को आप किसी तीसरे वेक्ती को गिफ्ट कर दो, तो ये हरकत प पाकिस्तान का हिस्सा नहीं बोलोगे आप, अकसाई चीन को कभी भी चीन का हिस्सा नहीं बोलोगे, everything is the integral part of India, इसलिए हम क्या बोलते हैं, हम हमेशा इसे पाक ओक्यूपाइड कश्मीर बोलते हैं, जबकि पाकिस्तान वाले इसे आजाद कश्मीर के नाम से बुलाते हैं, ठ पाक ओक्यूपाइड कश्मीर और यहाँ पर भी एक युद्ध विराम रेखा कीची गई है, पाक ओक्यूपाइड कश्मीर और भारत में एक युद्ध विराम रेखा कीची गई और इसे LOC कहा जाता है, Line of Control कहा जाता है, नियंत्रक रेखा कहा जाता है, और यह सक्षिगम गाटी वाला इलाका है जो 1963 में पाकिस्तान ने चाइना को गिफ्ट कर दिया था तो यह पहला विवाद है भारत और चीन के बीच में और भारत लगातार इस चीज की मांग करता है कि यह हिस्सा जो भारत का है शुट भी भारत को यह हिस्सा वापस मिलना चाहिए दूसरा इश बहुत बड़ा है भारत की सिक्योरिटी के लिए और यह इशु है ब्रह्म पुत्र नदी को लेकर के दियान से समझेगा यह सबसे महत्पपून विवाद है जो भारत और चीन के बीच में चल रहा है देखो सीमा विवाद तो चल रहे है पर यह एक बड़ा ही क्रूशल और यहां से जब यह नदी निकलती है तो इसे सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है या यारलुंग सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है फिर यह बहती हुई यहां पर एक मोड बनाती हुई भारत में प्रवेश करती है और कैनियन बनाते हुए भारत में प्रवेश क बड़े डेम बना रहा है, 4 Mega Dam का construction कर रहा है. कौन-कौन से डेम है? दागू डेम है, जिक्सू डेम है, जांगमू डेम है, और जियाचा डेम है. ये 4 बहुत बड़े डेम बन रहा है, योगि दागू डेम के द्वारा 640 Megawatt विजली आएगी, जगमू के द्वारा 510 मेगावाट विडली आएगी जियाचा के द्वारा 320 मेगावाट विजली का उत्पादन किया जाएगा अब इससे भारत के लिए concern क्या-क्या है देखो ये जो इलाका है न ये पहारी इलाका है यहाँ पर slope बहुत जादा रहता है मतलब पानी बहुत तेज गती से नीचे आता है अब बांध में इन डैम में बहुत बड़ी मात्रा में वाटर को स्टोर किया जाता है तो मान लो कभी भारत का युद्ध हुआ चीन के साथ तो उसे कुछ नहीं करना इन चारों डैम को ओपन करने है इन चारों डैम को ओपन करने से ये पूरे इलाके में इतनी भयंकर बाढ़ आएगी जो हम इमैजिन भी नहीं कर सकते दूसरी समस्या क्या है कि यहाँ पर अगर चार इतने बड़े बांध बना लिये जाएगे तो ब्रह्मपुत्र में पानी की कमी आएगी और ब्रह्मपुत्र नौर्थीस्ट और खास तोर पर असम के लिए एक बहुत महत्वपून नदी है दोस्तों तो यहाँ पर पानी की समस्या आएगी और इससे सिर्फ भारत को दिक्कत नहीं होगी ब्रह्मपुत्र बांगलादेश की भी महत्वपून नदी है तो बांगलादेश को भी समस्या होगी और इसकी वज़े से जब यहाँ पानी की कमी आएगी तो भारत डैम नहीं बना पाएगा और अगर इंडिया डैम नहीं बना पाएगा तो इंडिया में इलेक्रिसिटी की प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी और यह बहुत बड़ा मुद्दा है खास तोर पर युद्ध के समय अगर इतने बड़े पानी को रिस्चार्ज किया जाता है तो भारत का जो मैदानी इलाका है असम वहाँ पर बहुत सारी समस्याएं आ सकती है तो भारत हमेशा इस बात का विरोध करता है इन बांधों का विरोध करता है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरे मुद्दे की बात करते हैं तीसरे मुद्दा फिमस हुआ था बहुत चर्चा में आया था सभी ने पढ़ा होगा और यह डोकलाम पर बिवाद है जिसे डोकला प्लेटू विवाद भी कहा जाता है तो पहले आपको यह समझना होगा कि यह डोकलाम पर पठार है कहां पर तो डोकलाम पठार जो है दोस्तो वो भूटान वाले इलाके में है यहाँ पर देखिए ध्यान से इस मैप में अगर आप देखोगे तो इस वाले इलाके में यहाँ कहीं डोकलाम पठार आता है जहाँ पर मैंने अंडरलाइन किया है तो सर यह चीज भूटान में है तो भारत क तो इसमें क्या दिक्कत हो रही थी, तो भूटान की चुम्बी घाटी के पास ये इस्थित है, आप समझते हैं कि भारत इसमें involved क्यों हुआ और बिवाद क्या हुआ, तो यहाँ पर भूटान में एक चुम्बी वैली है, और वहीं पर दोस्तों क्या है, दोकलाम पठार इस्थित है, दोकला प्लैटू है, तो यहाँ पर आप देखें तो तीन देशों का जंक्षन है, एक तो खुद भूटान, दूसरा चीन और तीसरा भारत, तो यह मान लीजे कि भूटान की चुम्बी घाटी है, चुम्बी वैली है, और यहीं पर दोकलाम पठार है, तो यहाँ से चाइना है, यहाँ से इंडिया है, और यहाँ से भूटान है ही है, ठीक है, अब इशू यह है भारत के साथ, चीन ने क्या किया, तो चीन ने यहाँ पास, एक बहुत बड़ी सड़क बनाना शुरू कर दिया, एक बहुत बड़ी रोड बनाना शुरू कर दिया, चीन ने इस इलाके में, और इसी बात को लेकर के भारत ने अबजेक्शन लिया, और भारत की बहुत सारी आर्मी, भूटान के इस इलाके में पहुच गई ताकि इस चीज को रोका जा सके तो भारत को इसके क्या समस्या थी तो समस्या ये थी साहब कि ये देखे इतना सा रास्ता ये इतना सा रास्ता ये रास्ता आप कहरोंगे सर्थ क्या है इस रास्ते में इंपोर्टिंट ये है कि आप ध्यान दो कि ये पूरा भारत है और ये भारत के नौर्थ इस्ट का इलाका है और भारत को भारत के नौर्थ इस्ट के इलाके से ये पतला सा रास्ता जोडता है और इस पतली से रास्ते को कहा जाता है सिली गुडी कौरीडोर तो अब क्या होगा अगर चीन यहां तक आ जाएगा दोस्तों तो आप सोच ये कभी भी युद्ध हुआ, तो वो इस रास्ते को ही खतम कर देगा, यहाँ पर जो पुल वगेरा बने हुए हैं, वो उन्हें टार्गेट करेगा, इसकी वज़े से भारत का जो संपर्क है, वो नौर्थ इस्ट वाले इलाके से तूट जाएगा, तो ये भारत के लिए एक सामर महत्व का हिस्सा था, स्ट्रेटेजिक इंपोर्टेंस का हिस्सा था, और भारत और भूटान के बीच में, जैसा कि मैंने आपको बताया, बहुत बढ़िया फ्रेंशिप है, कभी भी भूटान पर कोई अटेक करेगा, इंडिया विल हेल्प, तो इसी के तहे दोस्तों, भू का हिस्सा है, सामरिक महत्व का हिस्सा है, और यहां से कभी भी भारत के चिकिन नैक या सिली गुडी कॉरिडोर को टार्गेट किया जा सकता है, और पूरे भारत का नौर्थ इस्ट इंडिया के साथ संपर्क तूट जाएगा, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं दोस्तों डोकलाम पठार के बाद जो अगला मुद्दा है, उसकी बात करते हैं, अगला है कैलाश मान सरूवर, सभी जानते हैं कि जो कैलाश परवत है, वो एक धार्मिक महत्व का इस्थान है, अब इसकी कहानी को जरा समझियागा दोस्तों, कि जो कैलाश परवत है, वो भी चीन के तिब्बत वाले इलाके में आता है, तिब्बत वाले इलाके में कैलाश परवत इस्थित है, और हमें ये भी पता होना चाहिए कि कैलाश परवत खास तोर पर हिंदू धर्म के लिए एक बहुत ही पवित्र इस्थान है, एक बहुत रिलीजियस प्लेस है, हिंदू धर्म में कैलाश परवत को भगवान शिव का निवास माना जाता है और भगवान शिव के निवास के अलावा इसे प्रत्वी का स्वर्ग कहा जाता है और इसे प्रत्वी का केंद्र भी माना जाता है कि यहां से प्रत्वी को पूरी एनरजी बिलती है हिंदु धर्म के अलावा दोस्तो बौध धर्म ठीक है एक बॉन रिलीजन है फिर जैन धर्म इन सब में भी धार्मिक महत्र है कैलाश मानसरोवर का ठीक है तो आपको यहां दिखाए देगा तो कैलाश परवत है और मानसरोवर जील है जो बिलकुल आसपास है तो हम इनको मिला करके कैलाश मानसरोवर कहते हैं तो भारत से हमेशा प्रधालू जाते हैं कैलाश मानसरोवर की यात्रा करने के लिए पर चीन क्या करता है चीन हमेशा इसमें अरंगे लगाता है अब कैलाश मानसरोवर जाने के तीन रास्ते हैं जो सबसे छोटा रास्ता है वो उत्तरा रास कहा जाता है लिपुलेक धर्रा कहा जाता है तो ये सबसे छोटा और सब से आसान रास्था है जो कि पर चीन यहां पर कई बार मना करता है दूसरा एक बहुत बड़ा रास्ता है जो काठमांदू हो कर के जाता है कि पहले नेपाल जाएए, काठ मांडू जाएए, काठ मांडू से फिर आप मांसरोवर कैलास के लिए जाएए और तीसरा रास्ता और भी बड़ा है जो सिक्किम से शुरू होता है तो सिक्किम में नाथुला पास से होकर के चाय तिबबत में एंट्री होगी और फिर यहां से आप कैलाश मांसरोवर की यात्रा कर पाएंगे तो चीन के साथ इसी बात को लेगर के लगातार निगोशियेशन होता है कि इन रास्तों को आसान बनाया जाए और सबसे छोटा जो रास्ता है वो उत्तरा खंड के लिपुलेक दर्रे से होकर के जाता है इस रास्ते को हमेशा खुला रखा जाए ताकि भारत के लोग कैलाश मांसरोवर की यात्रा कर सके क्योंकि भारत के लिए ये धार्मिक महत्वका इस्थान है इंडिया के लिए ये religious importance का place है तो याद रखेंगे कैलाश परवत और मांसरोवर जील दोनों ही तिब्बत वाले इलाके में आती है चलिए अगले मुद्दे की बात करते हैं अगला मुद्दा है गलवान घाटी और पैगोंग से जील को ले करके दोनों की location आप देखे देखे सहब जो गलवान घाटी वाला इलाका है ये गलवान वैली है और यहां से एक नदी निकलती है गलवान जो ultimately श्योक नदी में जाकर के मिलती है और श्योक नदी जो ultimately इंडस रिवर में जाकर के मिलती है तो जो गलवान घाटी वाला इलाका है तो वैसे तो ये पूरा लदाक में ही है लेकिन जैसा कि हमने आपको बताया कि 1962 में एक युद्ध हुआ था तो गलवान घाटी का कुछ हिस्सा अकसाई चिन में आता है और फिलहाल अकसाई चिन पर अवेध कबजा है चीन का तो इसी ग बाउंडरी को अंकर के भारत में आ गए और भारत ने इसका विरोध किया तो गलवान घाटी कहां पर है याद रखेंगे कि अकसाई चिन वाले इलाके में है जो लद्धाक में आता है और इसी तरह दोस्तों यहाँ एक खारे पानी की एंडॉर्फिक या लेंड लॉक जील ह इस तलबद जील है और इस जील को कहा जाता है पैगॉंग सौलेक या पैगॉंग जील और ये भी आप देखिए तो ये भारत का इसका आधा हिस्सा आप देखिए तो भारत के लद्धाक में आता है और आधा हिस्सा इसका चीन में आता है यहाँ पर भी चीन ने वही हरकत क कि ये जो लेक है इसके भारत वाले हिस्से पर चीन आ रहा था और इस चीज का विरोध हुआ तो ये दो प्लेस चर्चा में रहे तो इन दोनों प्लेसों की लोकेशन आप से पूँच सकता है तो गलवान घाटी और पैगोंग लेक दोनों ही लद्दाख वाले इलाके में आते ये 14,000 फिट की उचाई पर है दोस्तो बहुत जादा उचाई पर इस्थित है तो देखें गलवान घाटी के बारे में अवस्तिती देखें अकसाई चिन और ये गलवान नदी यहां से निकलती है तो गलवान नदी जैसा कि हमने आपको बताया शियोक नदी में जाकर के मिल जाती है पैगोंग सो जील के बारे में भी याद रखेगा कि ये लदाख में इस्तित है 14,000 फुट से अधिक उचाई पर बनी हुई लेंड लॉक या इसको एंडो फिर्क भी कहा जाता है ठीक है एंडोर्फिक जील तो लेंड लॉक या एंडोर्फिक जील अगर पूचा ज जील है ये भी मैंने आपको बता दिया और विवाद भी हमने आपको समझा दिया कि विवाद इस चीज को लेकर के क्या है चीन क्लेम कर रहा था कि ये पूरी जील चीन वाले हिस्से में आती है clearly visible है कि आदा हिस्सा चीन में है और आदा हिस्सा भारत में आता है ठीक है चलिए तो ये हमारे 6 विवाद हो गए जो हमने भारत और चीन के बीच में देख लिए उमीद करता हूँ अब तक समझ में आ रहा होगा हमने पहले युद्ध डिसकस किया 62 का देखा कि उसके द्वारा line of actual control बनाई गई ब्रह्मपुत्र रिवर का dispute डिसकस किया कि उस पर चार बांध बना रहा है चीन उससे भारत को इशू हो सकता है फिर हमने अभी पैगॉंग जी का इशू डिसकस किया गलवान वैली का इशू डिसकस किया ठीक है इसके अलावा हमने कैलाश मानसरोवर का इशू डिसकस किया कि कैलाश मानसरोवर की यात्रा करने नहीं दी जा रही है रोका जा रहा है यात्रा करने से तो ये हमने कुछ बड़े इशू अब तक समझे हैं भारत और चीन के बीच में आगे बढ़ते हैं अगला है अरुनाचल विवाद अब अरुनाचल विवाद क्या है समझें यह हम सभी जानते हैं कि अरुनाचल प्रदेश शुरुवात से भारत का इंटीग्रल पार्ट है लेकिन चीन हमेशा से अरुनाचल प्रदेश पर अपना claim करता है और चीन का कहना है कि अरुनाचल हमारा भाग है और कई बार चीन ऐसे map issue करता है जिसमें कई बार उसने पूरे अरुनाचल प्रदेश को अपना हिस्सा बता दिया कि पूरा का पूरा अरुनाचल हमारा part है which is completely wrong अब चीन क्या कर रहा है कि भाई साब अरुनाचल पर तो गबजा नहीं कर सकते तो चीन क्या कर रहा है अरुनाचल के आजू बाजू में जो उसकी boundary है जो लगती है तो चीन वहाँ पर गाउं बसा रहा है example देखिए ये अगस्त 2019 की picture है और ये 2020 की picture है ये पूरा इलाका खाली है यहाँ जंगल वगरा लग हूँ है जो आप देख सकते हैं लेकिन अब यहाँ देखिए तो इतने सारी बस्तियां उसने बसा दिये है इतने सारे गाउं उसने बसा दिये है और भी लोगों को वो यहाँ लेकर के आ रहा है गाउं बसा रहा है क्या strategic है यह नहीं लगता है लेकिन definitely कुछ तो चल रहा है क्योंकि यहाँ पर इतना सारा establishment चीन कर रहा है तो याद रखेंगे दोस्तों कि हाल ही में अरुनाचल प्रदेश में बुमला दर्रे से 5 किलो मीटर की दूरी पर चीन द्वारा 3 गाउं का निर्मान किया है दोस्तों नवंबर 2020 तक की satellite image दिखाती है कि अरुनाचल प्रदेश के सुबन सिरी जिलेस में इशारू चू नदी के टट पर एक पूर्ण विक्सित गाउं का निर्मान किया गया है चीन पूरे अरुनाचल प्रदेश को अपना हिस्सा बताता आया है जो अबिसली बातें नहीं है हम सब ही जानते हैं पर चीन ये हरकतें कर रहा है वहाँ देखिये वो डैम बना दे रहा है डोकलाम पठार के पास रोड बना रहा है ये सारे डिस्प्यूट क्रेट होते हैं चलिए इसके बाद आखरी मुद्दे की चर्चा करते हैं विचिस वन बैल्ट वन रोड इनिशिटिव और इसी का एक हिस्ता है दोस्तो जहां से ये बिवाद निकल के आता है चीन पाकिस्तान एकनॉमिक कॉरिडोर सी पैक या सी पी इसी चलो चर्चा करते हैं पहले समझते हैं कि ये वन बैल्ट वन रोड इनिशिटिव क्या है तो एक लाइन में अगर इसे डिफाइन करना है तो ये चीन के द्वारा बनाई गई एक संपर्क योजना है चाइना के द्वारा प्रपोस किया गया एक कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट है देखो चीन का मानना ये है कि हम सभी जानते हैं कि प्राचीन इतिहास में एंशिंट हिस्ट्री में एक सिल्क रूट हुआ करता था रिसम मार्ग हुआ करता था और ये सिल्क रूट पूरे एशिया महाद्वीब को रिवाइव करने का सूचा उनके धमाग में ये प्लान आया कि हम दुबारा से सिल्क रूट बनाते हैं लेकिन अब हम इसे बड़े पैमाने पर बनाएंगे चीन का उद्दिश ये है कि चीन को एशिया, पूरे एशिया यूरोप और अफरीका के साथ इन तीन महाद्वीबों को चीन के साथ सडक मार्ग और रेल मार्ग के द्वारा जोड़ना सडक मार्ग, रेल मार्ग और जल मार्ग के द्वारा जोड़ना इन तीनों महाद्वीबों को चीन से कनेक्ट करना देखिए चीन क्या करेगा तो जहां जहां पर उसे रोड देखेगा तो वहां वहां वो रोड बनाएगा ये आपको रोड दिखाई दे रही हैं कहीं कहीं पर वो ट्रेन बनाएगा और जहां ट्रेन नहीं है वहां वो बंदरगाह बनाएगा और बंदरगाहों का उपयोग करक वो सभी को जल के माध्यम से जुड़ेगा तो सर इस चीज का फाइदा है ये तो अच्छी बात है सर पूरे महादवी पापस में जुड़ेंगे देश जुड़ेंगे ये तो बहुत बढ़ियां बात है नहीं ये अच्छी बात तब होती जब इससे सभी को फाइदा मिलता देखो हम सभी जानते हैं कि चीन के पास एक बहुत strong manufacturing unit है और यहां से जैसे ही चीन सभी से जुड़ जाएगा उसके उतपाद बहुत आसानी से दूसरे देशों में पहुचना शुरू हो जाएंगे और चीन का extreme profit होगा लेकिन दूसरे देशों का इसमें बहुत नुकसान होगा दोस्तों इसका एक example हमें देखने मिला हमबन टोटा पोर्टी किस तरीके से वो अपने project को आगे बढ़ा रहा है और अगर ये योजना सफल हो जाती है तो दुनिया की 70% जिनसंख्या और 75% energy resources तक चीन की पकड़ बन जाएगी तो अब सवाल आया कि सर भारत इस चीज का विरोध क्यों कर रहा है इंडिया इस चीज का अपोस क्यों कर रहा है तो भारत देखिये पहले तो भारत का मैप सही किया जाए इंडिया इस चीज का अपोस क्यों कर रहा है ये बात आप समझेए भारत इसलिए विरोध कर रहा है कि यहाँ पर दोस्तों जो चीन है वो इसका एक रास्ता पाकिस वाले इलाके से ले जा रहा है जिसे हम Park Occupied Kashmir कहते हैं और पाकिस्तान ने Illegal तरीके से इसे Occupy किया है पाकिस्तान Occupied Kashmir तो एक रास्ता इसका P.O.K. से होकर जाएगा पाकिस्तान Occupied Kashmir से होकर जाएगा और इसे कहा गया है China-Pakistan Economic Corridor और ये रास्ता यहाँ पर आप जानते हैं कि एक बंदरगा है ग्वादर बंदरगा उससे connect करेगा तो भारत की आपती ये है कि भारत की permission के बिना इंडिया की permission के बिना दोस्तो कैसे आप इस इलाके से कोई road बना सकते हो ये वाले इलाके से यहां से वो रास्ता हो करके जा रहा है तो भारत का यही कहना है कि भारत की permission के बिना आपने भारत के एक हिस्से पर कैसे रोड बना दी और अगर भारत उबोर को मान लेगा तो इसका मतलब आप सी पैक को भी मान रहे हो इसका मतलब आपने मान लिया कि ये हिस्सा आपका नहीं है यही विरोध है One Belt One Road Initiative को लेकर के भारत का कि चाइना पाकिस्तान एकनॉमिक गया है तो इस तरह दोस्तो भारत और चीन के वीज में ये कुछ बड़े बड़े विवाद हैं जिनकी चर्चा हमने आपके साथ कर ली चाइना के साथ वार हुआ इससे लाइन ऑफ एक्च्वल कंट्रोल आया ब्रमपुत्र रिवर पर चार डैम बना रहा है डोकलाम पठार जो भूटान की चुम्बी घाटी में इस्तित है वहां से सिलीगुडी कॉरिडोर पर अटेक करने की कोशिश करता तो उस चीज को रोका गया कैलास मानसरोवर जो की कैलास परवत और मानसरोवर जील तिबबत वाले इलाके में आते हैं भार हिंदू धर्म के लिए बहुत मह तो लिपुलेक दर्रे से सबसे छोटा रास्ता है लेकिन उसे रोका जाता है गलवान घाटी और पैगोंग सोलेक दोनों ही लद्दाग में आते हैं चाइना इस पर क्लेम करता है वन बैल्ट वन रोड इनिशेटिव इसका एक रास्ता चाइना पाकिस्तान एकनॉमिक प्रदेश को हमेशा चाइना क्लेम करता है कि वो इसका हिस्सा है और अरुनाचल के पास उसने तीन गाउं का विकास किया है जो चैन की आक्रामक नीती को दिखा रहा है तो ये है दोस्तों एक और मुद्दा भारत और चीन की सीमा और उसके बीच में आने वाले विवाद चलिए तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों और हम भारत और पाकिस्तान की सीमा की अब चर्चा करेंगे इंडिया और पाकिस्तान के बीच में कौन सी बाउंडरी है और क्या-क्या विवाद है इस चीज की चर्चा अब हमें करना है तो देखो जैसा कि हम already जानते हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच में 3323 किलो मीटर लंबी बाउन्डरी है जो भारत और पाकिस्तान शेयर करते हैं तीसरे नंबर पर आती है सबसे ज़्यादा बाउन्डरी बांगलादेश के साथ है 46-96 किलो मीटर की बाउन्डरी फिर चाइना आता है 33-48 किलो मीटर की बाउन्डरी एक मिड़ा इसका चेक कर लूँ कितना किलो मीटर है चलिए दोस्तों तो अब हम भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा को डिस्कस करते हैं और जानेंगे कि भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन-कौन से विवाद हैं हम जानते हैं कि भर-भर के विवाद हैं भारत और पाकिस्तान के बीच में और हर जगह आप एक चीज देखो कि कहीं पर भी भारत की एक भी गलती नहीं है तो there is not even a single mistake of India ठीक है सारी चीज़ें आपको दिखाई देंगी कि सारी चीज़ें भारत के उपर इंपोस की जा रही है और भारत ने कहीं पर भी खुद से aggressive कदम नहीं उठाया तो भारत और पाकिस्तान के बीच में जैसा कि हमने कल की क्लास में डिसकस किया था दोस्तों कि भारत और पाकिस्तान 3323 किलोमेटर लंबी सीमा शेयर करते हैं और अगर हम क्रम की बात करें तो भारत सबसे ज़्यादा बाउंडरी बांगलादेश के साथ शेयर करता है 496 किलोमेटर की बाउंडरी फिर दूसरे नंबर पर भारत चाइना के साथ बहुत बड़ी बाउंडरी शेयर करता है 3488 किलोमेटर की बाउंडरी शेयर करता है और तीसरे नंबर पर आता है दोस्तों पाकिस्तान जिसके साथ इंडिया 3323 किलो मिटर की बाउंडरी शियर करता है हम ये भी जानते हैं कि भारत के तीन राज्य, इंडिया के तीन स्टेट और भारत के दो केंदर साशित प्रदेश सीमा बनाते है तीन राज्यों में कौन-कौन आता है तो शुरुवात होती है गुजरात के साथ गुजरास से थोड़ा उपर जाएंगे तो राजिस्थान जो सबसे बड़ी अंतर रास्टिय सीमा बनाता है और राजिस्थान के बाद आता है पंजा ठीक है और दो केंदर साशित प्रदेशों में सबसे पहले आएगा जम्मू एवं कश्मीर और जम्मू कश्मीर के थोड़ा उपर जाने पर लद्दाग तो भारत के तीन राजिये हैं और दो केंदर साशित प्रदेश हैं जो पाकिस्तान के साथ सीमा बनाते हैं अब ये भी समझना जरूरी है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में सीमा को क्या कहा जाता है इंडिया और पाकिस्तान के बीच की बाउन्डरी को क्या कहा जाता है तो देखिए 1947 में जब भारत और पाकिस्तान के बिभाजन की बात कही जा रही थी तब ब्रिटेन के एक व्यक्ती थे सिरिल रेड क्लिफ तो सिरिल रेड क्लिफ ने ये डिसाइड किया कि भारत और पाकिस्तान के बीच में सीमा कैसे बनाई जाएगी तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो Official International Border है जो आपचारिक सीमा है उसे Red Cliff Boundary या Red Cliff Line के नाम से जाना जाता है जो 1947 में सिरिल Red Cliff के द्वारा बनाई गई थी लेकिन क्या हुआ दोस्तों जैसे ही पाकिस्तान का गठन हुआ तो 1947-1948 में पाकिस्तान ने भारत पर आकर्मन कर दिया और भारत पर आकर्मन करके जो जम्मू कश्मीर वाला इलाका है उसके एक हिस्से पर अवैध कबजा कर लिया इलीगल तरीके से उसे Occupy कर लिया और इस इ जानते हैं फिर भारत में एक समझोता किया गया 1974 में जिसे सिमला समझोता कहा गया है और एक युद्ध विराम रेखा बनाए गई और उस युद्ध विराम रेखा को पाक उक्यूपाइड कश्मीर और भारत के जम्मू कश्मीर के बीच में बनाया गया और इस रेखा को ना official boundary नहीं बानता यह सिर्फ एक temporary देखा है जो ceasefire line के रूप में बनाई गई है तो भारत और पाकिस्तान के बीच में अगर कोई आपसे पूझे official boundary कौन सी है तो जवाब होगा कि sir red cliff SEMA भारत और पाकिस्तान के बीच की official SEMA है लिकिन अगर आपसे पूझा जाए कि LOC किसके बीच में है तो ये भी आप याद रखिएगा कि LOC भी भारत और पाकिस्तान के बीच में आती है ठीक है चलिए अब हमें ये सवज़ना है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन-कौन से मुद्दे हैं कौन-कौन से issue है तो बहुत सारे issue है लेकिन उनमें से ये 6-7 मुद्दे बहुत ज़्यादा important है ये सबसे पहला issue है P.O.K. अर्थात पाक-occupied कश्मीर को लेकर दूसरा भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध हुए है तो चार युद्ध हुए है तो वो कब हुए है उनकी चर्चा हम करेंगे सर क्रीक का एक विवाद है कच्छ के रण को लेकर के एक विवाद रहा सियाचिन गलेशियर को लेकर के बहुत बड़ा issue create हुआ था सिंधु जल समझोता इंडस वाटर ट्रिटी और उरी तथा पुलमावा हमला ये कुछ प्रमुक विवाद है जो भारत और पाकिस्तान के ब भारत ने बहुत सारे सबूत दिये थे कि मुंबई में जो अटैक हुआ जो आतंकवादी आये वो पाकिस्तान से ही आये थे पर इस्टिल पाकिस्तान के द्वारा action नहीं लिया कया चलिए आगे बढ़ते हैं अब एक-एक करके इन विवादों का अध्यन करते हैं एक-एक कर है कि 1947 में 1947 में भारत और पाकिस्तान के बीच में एक युद्ध हुआ और उस युद्ध के द्वारा जम्मू कश्मीर के जो पस्चमी इलाका है वेस्टर्न पार्ट है उस पर पाकिस्तान ने अवैध कबजा कर लिया उस पर illegal तरीके से उसे occupy कर लिया और ये इलाका जो पाक पाकिस्तान ने अवैध तरीके से गबजा किया ध्यान दीजेगा इस map कर कि यहां से लेखर के इस इतने बड़े इलाके पर पाकिस्तान ने अवैध कबजा कर लिया पाकिस्तान ने इसे illegal तरीके से occupy कर लिया और इस इलाके को हम पाक अधिकृत कश्मीर कहते हैं पाकिस्तान occupied कश्मीर कहते हैं बाद में पाकिस्तान ने इसे दो भागों में डिवाइड कर दिया दोस्तों ये वाला जो हिस्सा है इतना पार्ट ध्यान दीजेगा ये जो इतना हिस्सा है इसे वो कहता है आजाद कश्मीर ये आजाद कश्मीर का हिस्सा है और इस हिस्से को उसने नाम दिया है गिलगिट और बाल्टिस्तान और आजाद कश्मीर की राजधानी उसने मुझफराबाद को बनाया है और जो मुझफराबाद है दोस्तों वो जेलम की एक सहायक नदी है और जिसका नाम है नीलम बिसकली नीलम एक नाम है जो जेलम की सहायक नदी किशन गंगा हम भारत में नीलम को किशन गंगा के नाम से जानते हैं और जैसे ही किशन गंगा पियोके वाले इलाके में पहुँचती है और आगे जाती है तो उसे नीलम के नाम से बुलाया जाता है तो जेलम की सहायक नदी क गंगा के पास मुझफराबाद को उसने आजाद कश्मीर की राजधानी बनाया है और इस पूरे हुस्से को पाक उक्यूपाइड कश्मीर पर रिमेंबर ये आजाद कश्मीर नहीं है जब भी आप मैंशन करें बात करें लिखें always remember this is पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और के द्वारा इस इलाके पर कब्जा किया गया पाकिस्तान के द्वारा। दूसरा हमें ये भी पता पड़ा कि फिर यहां पर एक समझोता हुआ और एक बाउंडरी बनाई गई जिसे लाइन आफ कंट्रोल कहा जाता है एलोसी के नाम से जाना जाता है। तीसरी बाद इसमें ये याद रखना है दोस्तों कि ये इलाका जो इतना इलाका आप देख रहे हैं, ये भी पाकिस्तान ने अवैद तरीके से कब्जा किया था। लेकिन पाकिस्तान ने इस लाके को 1968 में नाइनटीन सिक्स्टीथी में ये इलाका जो सक्षिगम घाटी कहलात वो चीन को गिफ्ट के रूप में दे दिया और यही पर है दोस्तों सियाचिन गलेशयर और सियाचिन गलेशयर पर भारत का अधिकार है और यह जो पाकिस्तान ओक्यूपाइड कश्मीर का इलाका है यही पर भारत की सबसे उची चोटी इंडिया की हाइस्ट पीक आती है और नाम है गौडविन ऑस्टिन या केटू तो यह भी आपको याद रखना है कि केटू कहां पर आती है तो इसी इलाके में आती है केटू विच इस दी हाइस्ट पीक आफ इंडिया आगे बढ़ते हैं कुछ और मुद्दों की बात करते हैं तो यह भी मैंने आपको दाया कुछ बाते हैं जो आपको याद रखनी है प्रशन यही पूछा जाता है कि पियो के पर कब एक्चुल एक्जिस्टिन्स में आया तो 1947 के युद्ध के बाद एक्जिस्टिन्स में आया था ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला जो विवाद है वो भारत और पाकिस्तान के यु हुए हैं दोस्तों पहला युद्ध उननिस सो सेंतालिस में हुआ था और इसी के आधार पर पाकिस्तान ने पियो के लिया या फर उस पर कबजा कर लिया कश्मीर के हिस्से पर और फिर एलोसी का निरधारन किया गया अगला है उननिस सो पैसट तो 1965 में भी भारत और पाकिस जिब्राल्टर याद रखिएगा कि दुतिय विश्य युद्ध के बाद, Second World War के बाद ये दुनिया का सबसे बड़ा टैंक युद्ध है Operation Gibraltar World's Largest Tank War After the World War Second बहुत सारी भारत की वीरता की कहानिया है जो Operation Gibraltar से जुड़ी हुई है हमारे पास बहुत अच्छे टैंक नहीं थे, बट रेंटू हमने पाकिस्तान की आर्मी को डिफीट किया था पढ़िएगा विडियोस देखिएगा Operation Gibraltar के बारे में आपको बहुत मोटिवेशन मिलेगा और बहुत प्राउड फील होगा दोस्तो तो Operation Gibraltar याद रखिए जो 1965 में हुआ था युद्ध में परश ने पूँचा भी गया है कि दुतिय विश्य युद्ध के बाद दुनिया का सबसे बड़ा टैंक Operation कौन सा था वो Operation Gibraltar था जो भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ फिर 1971 में ये कहानी मैं आपको बता ही चुका हूँ मुक्ती वाहनी और इसके द्वारा बांगलादेश का गठन हुआ Establishment of Bangladesh या Foundation of Bangladesh और फिर हुआ दोस्तो 1999 में कारगिल युद्ध और कारगिल युद्ध में भारत ने एक Operation चलाया था जिसे Operation Vijay कहा जाता है हाल ही में एक फिल्म आई है Major ठेक है दोस्तो तो Major फिल्म में आप जानते हैं कि भारत के वीर शहीद कैप्टन संदीप उन्ने कृष्णन के ऊपर बनाई गई एक फिल्म है आप जानते हैं कि उन्होंने अपना बलिदान दिया था जब भारत में मुंबई में 2008 का हमला हुआ था देखिएगा फिल्म बहुत अच्छी फिल्म हैं दोस्तों तो जो Major संदीप हैं उन्होंने Operation Vijay में भी भाग लिया था यहाँ पर भी उनका योगदान था दोस्तों तो यह कुछ बाते हैं जो आपको याद रखनी है फिल्म भी देखिएगा उनके बारे में जानकारी लीजेगा आगे प्रश्न भी आ सकता है तो ध्यान से इन चीजों को पढ़िए और उससे भी important क्या ही यह बहुत proud moment होते हैं आपको पता चलता है कि एक country जब होते हैं तो उसके लिए कितने लोग sacrifice करते हैं क्या क्या चीज़ें होती हैं इसलिए ऐसी फिल्मों को देखना चाहिए और appreciate करना चाहिए एक और बहुत अच्छी फिल्म है जरूर समय निकालिए देखिए इस फिल्म को आपको पता पड़ेगा कि कैसे साजिस की जाती है और देश के बहुत बड़े वैग्यानिक को जूटे आरूप में फसाया गया यह बहुत inspiring movie है जो आपको बहुत सारी बाते बताती है ठीक है अगला दोस्तों हम discuss करेंगे जो अगला है वो है सरक्रीक विवाद इस topic को थोड़ा समझना पड़ेगा ध्यान दीजे पहले यहाँ पर एक शब्द को समझे एक शब्द है क्रीक ठीक है एक word है क्रीक तो इसका मतलब क्या होता है देखो ऐसा माने कि मान लीजे कि यह कोई स्थलिय भाग है ठीक है यह स्थल है पूरा स्थल है और यहाँ पर दोस्तों क्या है को थोड़ा मोटा कर देते हैं यह पूरा एक स्थलिय भाग है और यहाँ पर क्या है तो हम सभी जानते हैं कि साब यहाँ पर समुद्र है ठीक है समुद्र ही होता है अब क्या होता है कि जब समुद्र का एक हिस्सा समुद्र का कोई भी हिस्सा दोस्तों इस तरीके से स्थल में घुस आए ठीक है यह देख इस्थल में घुसा हुआ हिस्सा इस हिस्से को हम क्रीक के नाम से जानते हैं और जब दोस्तों कोई इस्थल ये भाग ये देखिए यहाँ पर समुद्र है ये पूरा ओशन है देखिए यहाँ पर ये पूरा ओशन है तो जब कोई इस्थल का भाग समुद्र में बाहर की ओर आ इस्थल का कोई हिस्सा समुद्र में बाहर की ओर निकला हो और जब समुद्र का कोई हिस्सा इस्थल की ओर घुश जाए तो उसे हम क्रीक के नाम से जानते हैं। अब दोस्तो सरक्रीक नाम दिया गया क्रीक एक इस्थल आकरती है क्रीक एक लेंड फॉर्म है दोस्तो याद रखिएगा। तो सरक्रीक जो है, यह कहां पर है, तो देखें, यहां पर अरब सागर है, अरब सागर, तो अरब सागर में देखिए, यह देख रहे हैं आप, इस वाले डाइग्राम में देखो और अच्छे से, यहां पर देखो यह समुद्र का हिस्सा, इस थल के अंदर घुसा हुआ है, त और यहां पर दोस्तों जो हिस्सा है उसे सर क्रीक कहा जाता है तो इसको लेकर के विवाद चलता रहा पाकिस्तान इस पर अपना क्लेम करता रहा पाकिस्तान का क्लेम रहा कि यह हमारा हिस्सा है अल्टिमेटली फैसला हुआ कि इंडिया का हिस्सा है दोस्तों यह और यही पर आप देखिए एक कोरी क्रीक भी है, जो कच्छ की खारी के पास इस्थित है, अरब सागर में, तो क्रीक याद रखिएगा कि महा सागर का इस्थल में घुशा हुआ संकीर्ण जलिये भाग, अब इसका महत्व क्या है, तो 96 स्क्वेर किलोमीटर का ये इलाका है, सरक्रीक का, यहाँ पर पेट्रोलियम पाया जाता है, फिश प्रोडक्शन होता है, और इसी चीज को लेकर के यहाँ विवाद की इस्थिती बनी हुई है, तो प्रशन पूछा भी गया है, कि सरक्रीक का विवाद किन दो देशों के बीच में है, तो सरक्रीक का विवाद दोस्तों याद रखेंगे, भारत और पाकिस्तान के बीच में है, कहां पर है सरक्रीक, तो सरक्रीक जो है, वो गुजरात वाले इलाके में आप देखी, चलिए आगे बढ़ते हैं अगला मुद्दा सरक्रीक के ऊपर एक इलाका है कच्छ का रन या रन ओफ कच्छ हम सभी जानते हैं कि रन ओफ कच्छ गुजरात में इस्थे थे दोस्तों और बहुत फेमस एक टूरिस्ट प्लेस भी है और इसमें मैप में भी आपको क्लियरली दि चीसाब से भारत का सबसे बड़ा जिला है, इंडिया का सबसे बड़ा डिस्टिक्ट है और यही पर दोस्तों फैला हुआ है कच्छ का रन या रन ओफ कच्छ यह पूरा एक नमकीन और दलदली इलाका है यह पूरा एक मार्शल एंड है और बहुत सॉल्टी और यहाँ पर आप जानते हैं कि नमक का उत्पादन किया जाता है, salt production किया जाता है, तो इस इलाके पर 1965 में पाकिस्तान ने सड़नली अटेक कर दिया और इसके बहुत बड़े हिस्से पर क्लेम करने लगा, फिर ये केस इंटरनेशनल कोर्ट पहुंचा और अंतर रास्टिये कोर्ट ने 1968 में ये decision दिया कि कच्च के रण का जो 90 प्रतीशत हिस्सा है, वो भारत का है, इंडिया का है, और सिर्फ 10 प्रतीशत हिस्से पर पाकिस्तान का अधिकार है, तो इसे resolve कर लिया गया, जो विवाद हुआ था, कच्च के रण को ले करके, और यहाँ पर देख रहे हैं आप, इस इलाके में यहीं पर है दोस्तो, क्रीक अर्थात सर क्रीक वाला मुद्दा, तो कच्च का रण भी याद रखिएगा कि ये गुजरात के कच्च जिले में इस्तेत है, 1965 में पाकिस्तान ने इस पर अटेक कर दिया, और अटेक करके कहा कि ये हमारा हिस्सा है, और फिर 1968 में विवाद सुल्जा, भारत का 90 प्रतीशत कच्च पर धिकार है, और 10 प्रतीशत इलाका जो है वो पाकिस्तान का है, चिक चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगला विवाद सियाचिन ग्लेशर को लेकर के है, तो सियाचिन ग्लेशर के बारे में 2-3 बाते समझे, अभी हम हिमाले के बारे में पढ़ेंगे दोस्तों, अगली कुछ किलासों में, तो हिमाले परवत का एक हिस्सा है, ट्रांस हिमाले, बिल्कुल सबसे उत्तर की ओर, ट्रांस हिमाले, ट्रांस हिमाले में एक परवत श्रंकला है बहुत बड़ी, कारा कूरम परवत श्रंकला, कारा कूरम रेंज में भी एक साल्टेरो रेंज है, ठीक है साल्टेरो रेंज, और इसी कारा कूरम श्रंकला में इस्तित है सियाचिन ग जिस पर भारत का अधिकार है जिस पर इंडिया का अधिकार है स्रियाचिन ग्लेशर के बारे में कुछ बात नहीं याद रखिएगा दोस्तों कि ये लगभग एक क्यावन सो मीटर की उचाई पर इस्थे थे मतलब बहुत उचाई पर इस्थे थे एक बात ये भी याद तो इतनी बर्फ कहीं नहीं पाई जाती, जितनी ज़्यादा सियाचिन गलेशियर पर पाई जाती है. अब सियाचिन गलेशियर के बारे में यह डिसाइड किया गया था कि इस पर हम सैना नहीं रखेंगे, भारत और पाकिस्तान के बीच में फीस अग्रिमेंट था, क्योंकि ब ये की दोस्तों कि पाकिस्तान ने इस हिस्से पर कबजा करने के लिए आर्मी भेज दी और जब भारत को पदा पड़ा तो 1984 में 1984 में भारत की आर्मी के द्वारा ओपरेशन मेगदूत चलाया गया और इस ओपरेशन मेगदूत के द्वारा फाइनली वापस से सियाचिन को भार में मिलाया गया एक और बात याद रखना कि यहीं सॉल्टेरो रिंज के पास एक नदी निकलती है जिसे नुब्रा नदी कहा जाता है और नुब्रा नदी जाकर के शियोक नदी में मिलती है और शियोक नदी जाकर के सिंधु नदी या इंडस रिवर में जाकर के मिलती है दोस में हैं लद्दाक में अगर हिमाले की बात करेंगे तो ट्रांस हिमाले की उचाई माफ कीजिए 5100 नहीं 5700 मीटर उचाई है 72 किलो मीटर की लंबाई है और 2-3 किलो मीटर की चोडाई है यह इलाका है जो पहले भी हमने आपको दिकाया है यह देखिए यह सियाचिन का हिस्सा है देख रहे हैं दुनिया का सबसे उचा युद्ध इस्तल है वर्ल्ड का हाइस्ट बैटल फील्ड है पहले नहीं था लेकिन जब 1984 में पाकिस्तान ने इस पर हमला किया फिर भारत ने ऑपरेशन मेगदूत चलाया तब यह दुनिया का सबसर्वच युद्ध छेतर बन गया ह हाइस्ट बैटल फील्ड बन गया स्रियाचिन ठीक है देखिए यहां पर लिखा भी हुआ है कि भारतिय सेना ने 13 अप्रेल 1984 को ऑपरेशन मेगदूत चलाया और स्रियाचिन को मिलाया ठीक है दुनिया का सबसे उच्छा युद्ध इस्तल है यहां पर जैसा हमने बताया कि क करके मिलती है ठीक है चलिए अब हमें एक बहुत इंपोर्टेंट मुद्धे को डिसकस करना है और इस मुद्धे का नाम है दोस्तो सिंधु जल समझोता इंडस वाटर ट्रिटी दुनिया का सबसे उदार जल समझोता इसे माना गया है जो विश्व बैंक की कह सकते हैं कि वि विश्व बैंक का सबसे उदार जल समझोता है सिंधु जल समझोता कैसे हुआ क्या विवाद हैं ये सारे टौपिक को ॡिसकस करेंगे पहले आप ये समझे कि सिंधु जल समझोता इसे क्यों कहा जाता है देखो दोस्तों दो शब्द होते हैं एक शब्द होता है नदी system देखो जैसे मानलो हम बात करेंगे गंगा तो गंगा एक नदी है दोस्तों लेकिन गंगा में आकर के बहुत सारी नदियां मिलती हैं बहुत सारी river गंगा को ज्वाइंट करती हैं तो इस पूरे हिस्से को अब हम कहेंगे गंगा नदी तंत्र गंगा रिवर सिस्टम तो ये नदी और नदी तंत्र के अंतर को हमेशा याद करना जब एक नदी और नदी की सहायक नदियों को मिला करके हम बनाते हैं दोस्तो नदी तंत्र तो ऐसे ही भारत के बिलकुल उत्री भाग में इंडिया के नदी तंत्र है और इसे कहा जाता है इंडस रिवर सिस्टम अर्थात सिंधू नदी तंत्र तो इसकी प्रमुख नदी कौन सी है तो प्रमुख नदी तो साहब इसकी सिंधू है जो इसकी में रिवर है वो इंडस है और सिंधू रिवर की प्रमुख सहायक नदियां कौन कौन स तो इसमें पाच सहायक नदिया निकल करके आएंगी एक नदी है दोस्तो जेलम, फिर एक नदी दिखाई देगी चेनाव, फिर एक नदी है ब्याश, फिर एक नदी है रावी और एक नदी है सत्लच तो ये 6 नदियां मिलकर के बनाती हैं इंडस रिवर सिस्टम सिंधु नदी तंतर. अब अगर आप इन सभी नदियों को देखें, इंडस रिवर सिस्टम को देखें, तो इन नदियों का ओरिजिन होता है तिब्बत वाले इलाके में. देखिए यहाँ पर और ये नदियां भारत के साथ साथ पाकिस्तान भी जाती है मतलब भारत में भी ओरीजिन हो रहा है जेलम का ओरीजिन भारत में है चेनाप का ओरीजिन भारत में है व्यास का ओरीजिन भारत में है इंडस और सतलच का जेलंबी ओरिजिन भारत में ठीक है पर ये नदियां भारत के अलावा पाकिस्तान में भी जाती हैं मतलब ये अंतर रास्टी ये नदियां हैं मतलब ये इंटरनेशनल रिवर है तो पाकिस्तान की लगातार ये मांग रही कि देखिए इस मुद्दे को सु डिवाइड करेंगे तो ये मुद्दा विश्व बैंक के पास पहुचा वर्ल्ड बैंक के पास पहुचा और विश्व बैंक ने एक व्यक्ति हैं रेमंड इनकी सहायता से 1960 में एक समझोता तैयार किया और उस समझोते को कहा जाता है इंडस वाटर कृटी सिंधू जल समझो अब इस ट्रिटी में क्या कहा गया तो सबसे पहले जो सिंधू नदी तंतर की छे नदियां हैं उन्हें दो भागों में बाटा गया इस तरीके से आप देखेंगे कि ये सिंधू नदी इस तरीके से जारी जो अरब सागरी मलती है तो जो तीन नदियां हैं दो भागों में से बाटा गया, एक तरप western river पस्चमी नदियां और दूसरी तरप इन्हें माटा गया eastern river अर्थात पूर्वी नदी तो पूर्वी नदी में शामिल हुई सतलच जो आपको दिखाई देगी सतलच के अलावा रावी और रावी के अलावा ब्यास western नदी में जो शामिल हुआ दोस्तो उसमें शामिल थी इंडस इंडस के अलावा जेलम और जेलम के अलावा चेनाब नदी चेनाब नदी समझोते में ये कहा गया कि कि चितनी भी पस्चमी नदियां हैं western river हैं इन पस्चमी नदियों के 80 प्रतीशत पानी पर पाकिस्तान का अधिकार होगा और जो 20 प्रतीशत पानी हैं उस पर भारत का अधिकार होगा और पूर्वी नदी अर्था इस्टर्न रिवर के बारे में कहा गया कि पूर्वी नदियों के पूर्वी नदियों के 80% पानी पर भारत का अधिकार होगा, इंडिया का अधिकार होगा और 20% पानी पर पाकिस्तान का अधिकार होगा, पाकिस्तान इन्हें यूज करेगा यही है सिंधु जल समझोता, इंडिस रिवर या इंडिस वाटर ट्रिटी और इसे दोस्तों दुनिया का सबसे उदार जल समझोता कहा जाता है, सबसे जादा लिबरल अगरिमेंट कहा जाता है अब हाल ही में यहाँ पर कुछ विवाद आए, विवाद क्या आए दोस्तों कि जो जेलम है, जेलम इसकी एक सहायक नदी है किशन गंगा, जिसे पाकिस्तान में नीलम के नाम से जाना जाता है तो किशन गंगा रिवर पर एक प्रोजेक्ट बनाना शुरू किया भारत ने, जिसे किशन गंगा प्रोजेक्ट कहा जाता है तो जैसे ही ये प्रोजेक्ट बनना शुरू हुआ तो पाकिस्तान चला गया कि देखो देखो भाईया ये तो गलत कर रहे हैं भारत जो है वो ज़्यादा पानी का उपयोग कर रहा है तो फिर भारत ने बनाया कि देखो हम यहाँ पर डैम नहीं बना रहे हैं हम यहाँ रन ओफ दा रिवर प्रोजेक्ट बना रहे हैं देखो डैम दो तरीके से आप बिजली बना सकते हैं एक तो आप डैम बनाओ और पानी को स्टोर करो फिर आप बिजली बनाओ लेकिन भारत न आपको कुछ परियोजनों के नाम और बताता हूँ, मैंने जस्ट अभी लिखे हैं, ठीके, तो ये भी आपको याद रखना है, जैसे कि जेलम नदी है, तो जो जेलम रिवर है तो इस पर एक किशन गंगा प्रोजेक्ट हो गया, किशन गंगा के अलावा जेलम नदी पर दो प तीन प्रोजेक्ट हैं, एक सलल परियोजना है, सलल परियोजना के अलावा दुल हस्ती परियोजना है, और दुल हस्ती परियोजना के अलावा बगली हारी परियोजना है, तो ये कुछ प्रोजेक्ट हैं, जिनका पाकिस्तान हमेशा से विरोध करता रहा है, और खास तोर प पर आप किशन गंगा प्रोजेक्ट के बारे में याद रखिएगा और किशन गंगा जो है वो जेलम की एक सहायक नदी है और जिस पर भारत में किशन गंगा प्रोजेक्ट बनाया है ये भी याद रखिएगा कि चेनाब नदी पर भारत तीन प्रोजेक्ट बना रहा है एक जेलम नदी पर याद रखिये, एक उरी परियोजना है दोस्तों, जो आपको याद रखना और एक तुलबुल परियोजना है, ठीक है? तो ये मैं आपको नोट्स में भी प्रोवाइड करा दूगा, तो ये कुछ चीजें हैं which you need to remember, और पाकिस्तान इनका विरोध करता है, उस जोता किया है, इंडिया ने अल्रेडी एक बहुत लिबरल अगरिमेंट किया है, तो ये हैं दोस्तों, भारत और पाकिस्तान के बीच में कुछ प्रमुक मुद्दे, उसके अलावा आप जानते हैं कि 2 जनवरी 2016 को पाकिस्तान ने पठान कोट हमला किया, 18 सितंबर 2016 को उरी हमला किया गया, 19 इसके जवाब में भारत ने सर्जीकल स्ट्राइक की थी, 19 सितंबर के दिन, 14 फरौरी 2019 को पुल्वामा हमला किया गया और फिर भारत ने हवाई मारक से सर्जीकल स्ट्राइक की थी, तो ये हाल ही में कुछ रिसेंट डवलपमेंट है, ठीके, तो ये भारत और पाकिस्तान के बीच के प्रमुख मुद्दे हैं, इंडिया और पाकिस्तान के बीच के major issues हैं, चलिए, आगे बढ़ते हैं, आज का आखरी topic हम discuss करेंगे, और अब हम भारत और नेपाल सीमा की चर्चा करेंगे, इंडिया नेपाल बॉर्डर की अब हम चर्चा करेंगे, तो एक खुली सीमा है, ओपन बाउंडरी है, और भारत के पाँच राज्ये हैं, जैसे सबसे पहले यहां देखेंगे तो उत्राखंड दिखाई देगा, फिर यहां आएंगे तो यूपी दिखाई देगा, इसके बाद बिहार दिखाई देगा, फिर थोड़ा सा हिस्सा और बीच में दोस्तो नेपाल दिखाई देगा, तो भारत के पाँच राज्ये हैं, जो कि नेपाल के साथ अपनी सीमा सांजा करते हैं, देखो कभी भी भारत और नेपाल के बीच में कुछ विवाद आया नहीं, लेकिन हाल ही में में मेपाल ने एक विवाद क्रेट किया, स दूसरा इलाका है लिम्पियाधुरा और तीसरा इलाका है लिपुलेख। ये तीनों ही इलाके उत्राखंड के हैं, मतलब ये तीनों ही इलाके भारत के हैं। नेपाल ने अभी एक मैप जारी किया और नेपाल ने लिम्पिया धुरा, लिपुलेख और काला पानी इन तीनों को अपना हिस्सा बताया और यहीं से भारत और नेपाल के बीच में इस बिवाद की शुरुवात हुई नेपाल ने कहा कि देखिए एक सुगौली की संधी हुई थी 1816 में 1816 में सुगौली की संधी हुई थी और नेपाल का कहना है कि इस संधी के हिसाब से जो काली नदी है अर्थात जिसको हम भारत में महा काली नदी के नाम से जानते हैं तो काली नदी के पूर्व मतलब अगर य इतना भी इलाका है वो सारा का सारा इलाका नेपाल का है और उसी के तहत उसका कहना है कि लिंपिया धुरा, काला पानी और लिपुलेक नेपाल के हिस्से हैं। ये पूछा जा सकता है कि लिंपिया धुरा कहां पर है, तो ये उत्तराखंड में आता है, और काला पानी और लिपुलेख ये जगह की नाम है, और ये भी दोस्तों उत्तराखंड में ही आते हैं, चलिए. आगे बढ़ते हैं, और आखरी टॉप एक और पढ़ी लेते हैं, भारत और म्यानमार की सीमा, इंडिया और म्यानमार की बाउन्री, क्या-क्या विवाद है, क्या चीजें है, इस बात को समझने का प्रयास करते हैं. तो भारत और म्यानमार के बीच में 1643 किलोमीटर की सीमा है और हम जानते हैं बड़ी सीधी सीमा है इस तरह की की बाउनडरी है यहाँ पर भारत है और यहाँ पर म्यानमार है अगर भारत के राजियों की बात करें, तो यहां अरुनाचल प्रदेश आता है, फिर नागा लेंड आता है, मनीपुर आता है और मिजुरम आता है, तो यह भारत के चार राज्य हैं, एक, दो, तीन, चार. अब इसमें हमने ये भी डिसकस किया था, कि भारत और म्यानमार के बीच में, जो सीमा है, वो एक नैचुरल बाउन्री है, वो एक प्राकरतिक सीमा है, और भारत और म्यानमार के बीच में ये सीमा, एक परवत बनाता है, और इस परवत का नाम है, अराकान योमा परवत, अराक का हिस्सा है, तो अंड़मान निकोबार से यहां तक यह परवत रहनी है, अंड़मान निकोबार वाला हिस्सा नीचे धस गया था, दोस्तों, ठीक है, तो अराकान योमा माउंटेन, तो ये याद रखेगा कि भारत और म्यानमार के बीच में नैचुरल बाउंडरी है जो अराकान योमा परवत बनाता है अगर आपने अब तक करेक्ट नहीं किया है तो कल मुझसे गलती हुई थी फिर से करेक्ट कर लीजे कि फ्रांस और स्विटर्लेंड के बीच में जूरा परवत बाउंडरी बनाता है कल मैंने इस्पेन बोल दिया था जबकि इस्पेन और फ्रांस के बीच में पाइनरीज करके एक माउंटेन है वो सीमा बनाता है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि भारत और म्यानमार के बीच में कौन-कौन से मुद्दे हैं ये देख लो ये अराकान युमा परवत है ये म्यानमार है ये इंडिया है यहां से इरावडी नदी जाती है इरावडी नदी जाती है ठीक चलो तो पिरमुख बहुत बढ़ा मुद्दधा है. मानोतसकरी का एक बहुत बढ़ा मुद्दा है. और उग़वाद का बहुत बढ़ा इस्सा है. Terrorism, Human Trafficking और Insurgency ये भारत और म्यानमार के बीच में कुछ प्रमुख मुद्दे है इसलिए दोस्तों कि एक यहाँ पर Trafficking बहुत बड़ा मुद्दा है Trafficking दो प्रकार की, एक तो मानवों की तश्टकरी हो रही है, एक तो Human Trafficking हो रही है और Human के अलावा यहाँ से Drug Trafficking भी बहुत जादा होती है और यहाँ पर Left Wing Extremism पाया जाता है, जो अपने आपको लोग Marx वादिया एक्स्ट्रीम मार्किजम यहाँ पर पाया जाता है तो वो भी भारत में लगातार हमले करते रहते है, बहुत सारे यहाँ पर आतंकवादी कैम्प भी पाये जाते है तो इस चीज के लिए दोस्तों, म्यानमार और भारत के बीच में रिष्टे बहुत अच्छे हैं और दोनों इन चीजों को मिलकर के टैकल करते हैं इसका उधारन मैं आपको बताता हूँ, इसका एक उधारन है Operation Sunrise 2015 और 2019 म्यानमार और भारत की सेना दोनों ने मिलकर के एक Operation को अंजाम दिया जिसे Operation Sunrise कहा जाता है दोनों सेनाए आपस में जुड़ी और आपस में जुड़ करके म्यानमार वाले इलाके में जो आतंकवादियों के कैम्प थे उन पर हमला करके वहाँ पर उनको हटाया तो Operation Sunrise आपको याद रखना है, कलादान प्रोजेक्ट ठीक है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे पर उससे पहले ये बातें जान लीजे कि म्यानमार का जो पुराना नाम है वो बर्मा था, इसे दक्षिन पूर्वे एशिया का द्वार कहा जाता है, गेटवे ऑफ साउथ इस्ट एशिया कहा जाता है और भारत साशन अधिनियम 1935 के द्वारा, Government of India Act 1935 के द्वारा भारत और म्यानमार को अलग किया गया था तो बेसिकली जो म्यानमार है, वो भी ब्रिटिश भारत का ही एक हिस्सा था, पर 1935 के Government of India Act के द्वारा इन्हें अलग-अलग कर दिया गया अब हमें चर्चा करनी है सबसे important topic जो भारत और म्यानमार के बीच में है, that is कलादान project पहले पढ़ते हैं, फिर इसको समझते हैं कोलकाता को म्यानमार के सित्वे बंदरगाह से जोडती है, इस परियोजना से कोलकाता और मिजोरम के बीच की दूरी 1800 किलो मीटर से घट करके 930 किलो मीटर हो जाएगी अब हम इस मुद्दे पर चर्चा करेंगे, एक बड़ा ही important मुद्दा है पलादान project समझी इसके बारे में क्या project है देखो अभी हमने आपको भारत का मैप दिखाए था और हमने आपको एक समस्या बताई थी कि अगर पूरे भारत को ये हमारा पूरा नौर्थ वाला इंडिया है अगर पूरे भारत को नौर्थ इस्ट इंडिया से connect करना है तो हमारे पास साहब एक ही रास्ता है और वो रास्ता है सिली गुडी कॉरिडोर एक तो strategic बात हो गई दूसरा मुद्दा ये है कि अगर भारत को कोई भी सामान मनीपूर, त्रिपुरा, नागालेंड पहुचाना है तो उसे इतना बड़े रास्ते से हो करके पहुचाना पड़ता है देख रहे हैं इतना बड़ा रास्ता घूम करके जाना पड़ता है बांगलादेश के साथ अभी agreement होना है पर इतना बड़ा रस्ता है जो हो करके जाता है तो इस चीज का समाधान करने के लिए भारत और म्यानमार ने एक project बनाया और इस project को कलादान project कहा जाता है इसमें क्या होगा दोस्तों कि भारत में कलकत्ता बंदरगाह औरेड़ी है तो कलकत्ता बंदरगाह से सामान को लोड किया जाएगा यहां से सामान बंगाल की खाड़ी से होते हुए जो 549 किलोमीटर का रास्ता है सीधे म्यानमार पहुचेगा और म्यानमार में एक बंदरगाह होगा सित्वे, कौंसा बंदरगाह, सित्वे बंदरगाह, फिर सित्वे बंदरगाह में यहाँ पर एक नदी है और इस नदी को कहा जाता है कलादान नदी 158 km, तो इस सितवे बंदरगाह में फिर एक जहाच के द्वारा नदी में सामान भेजा जाएगा और नदी के रास्ते होते हुए 158 किलोमीटर नदी के रास्ते होते हुए म्यानमार में एक जगह है पलेतवा यहाँ पर यह जगह पहुँचेगा फिर दोस्तों यहाँ से लेकर के मिजूरम तक के लिए एक हाईवे बनाया जाएगा 129 किलोमीटर का और यहाँ से फिर मिजूरम में सामान पहुँच जाएगा अभी जब कलकत्ता से मिजूरम सामान जाता है तो यह लगभग 1800 किलोमीटर का रास्ता है जैसे ही यह योजना काम करेगा यह कलकत्ता बंदरगा है तो सबसे पहले कलकत्ता से सित्वे बंदरगाह तक कौन सा बे ओफ बंगाल बंगाल की खाड़ी अब यहाँ पर एक नदी है सित्वे बंदरगाह से उस नदी का नाम है कलादान नदी ठीक है तो यहाँ से लेकल के पलेटवा जो एक और सित्वे से लेकर पड़ेता ये पूरा रास्ता जलमार्ग द्वारा तै होगा फिर यहां से 129 किलो मीटर का हाईवे बनाया जाएगा म्यानमार में और ये हाईवे मिजोरम में कनेक्ट कर देगा तो ये रास्ता इतना कम हो जाएगा यही है कलादान प्रोजेक्ट या मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट तो ये हैं दोस्तो भारत के पड़ोसी देश और भारत के पड़ोसी देशों के साथ भारत के संबंध उसकी सीमाएं उसके विवाद तो इस टॉपिक के साथ हमने हमारा एक और बहुत बड़ा टॉपिक कम्प्लीट कर लिया कल हमारी इस पहले अर्ध्याई की आखरी क्लास होगी और उसमें हम भारत की जलिय सीमा के बारे में पढ़ेंगे उसमें हम इंडिया की वाटर बाउंडरीज को डिसकस करेंगे एक इंपोर्टिन्ट बात बता दू कि हमारा आधुनिक भारतिये इतिहास का कोर्स अनकैडमी के प्लस प्लेटफ अभी एक ओफर भी आया है जर्णली दो साल का अगर आप सब्स्रिप्शन लेते हैं तो दो साल का सब्स्रिप्शन आपको 14,849 रुपे में पढ़ेगा लिकिन दोस्तों अगर आप मेरा कोड SGLIVE इस्तमाल करते हैं यहाँ पर रेफरल कोड के रूप में तो आपको ये दो सा सब्स्रिप्शन तो मिलेगा ही उसके अलावा दोस्तों आपको 6 महिने का एक्स्टेंशन मिलेगा मतलब 24 महिने की जिगह 30 महिने तक अनकैडमी का सब्स्रिप्शन आपको मिलेगा तो सब्स्रिप्शन को जुरूर अभी लीजे 5 और 6 तारिक कल पूरे दिनिया उफर रहेग उमीद करता हूँ ये सीरीज आपको पसंदा रही होगी आज की क्लास में जैसा मैंने कहा था थोड़ी सी बड़ी क्लास होगी लेकिन हमने बहुत सारे टॉपिक को कवर कर लिया है कल इस टॉपिक की आखरी क्लास है फिर दोस्तों हम साथ, आठ और नौ तारिक को MCQ लगाएंगे इसके अनकैडमी की स्पेशल क्लास पर एक बात मैं फिर से बता दूँ कि मैं दो दिन का गैप लूँगा दो या तीन दिन का मुझे बाहर जाना है तो ये क्लास नहीं होगी लेकिन कल ही एक क्लास होगी और परसो वाहर जाऊंगा तो बाहर से मैं आपकी MCQ वाली क्लास कंड़ेट करा लूँगा ना ख्याल रखिये, बहुत खुश रहिए God bless you and let's crack it झाल कर ऊपकी झाल कर दो